अब ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, आप भी शॉपिंग करते होंगे, ये प्लेटफॉर्म ऐसे हथकंडे नहीं अपना सकेंगे जिनके जरिए ग्राहकों को ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर ज़बरदस्ती कोई सामान खरीदने के लिए प्रेरित किया जाए। उपभोक्ता मंत्रालय ने सभी ई-कॉमर्स कंपनियों को इस तरीके के हथकंडे रोकने के लिए कहा है। अमेजन, फ्लिपकार्ट, रिलायंस रिटेल, स्विगी, जोमैटो जैसे तमाम ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म को सरकार की तरफ से ये निर्देश दिया गया है कि आप कोई भी ऐसी प्रैक्टिसेस ना करें जिनकी वजह से उपभोक्ता को ये महसूस हो या उपभोक्ता को ऐसा लगे कि उसको ज़बरदस्ती किसी सामान को खरीदने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। सर, ऐसे हथकंडे थे कौन से दरअसल जिन पर रोक लगाने की बात चल रही है?
ये खबर आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। इस खबर को जानना इसलिए ज़रूरी है कि शायद आप ये डार्क पैटर्न्स, इनको ई कॉमर्स की भाषा में डार्क पैटर्न्स या डार्क टैक्टिक्स कहते हैं, यानी ये ऐसे छद्म तरीके हैं जिनके जरिए आपको खरीद के लिए बाध्य किया जाता, प्रेरित और प्रोत्साहित से कहीं आगे की चीज़ें बाध्य किया जाता। ये कैसे होता है? आप भी अगर ई कॉमर्स पर शॉपिंग करते तो आप देखते होंगे कि आपने कोई प्रोडक्ट बुक किया और कंपनी कहती कि इसके स्टॉक में केवल दो ही पीसेस बचे हुए हैं, इसे आप तत्काल खरीद लीजिए। कंपनी आपसे जब आप किसी प्रोडक्ट को बुक कर रहे होते हैं तब ये दिखाया जाता है कि पिछले एक घंटे में इतने सारे लोगों ने इस प्रोडक्ट को खरीद लिया है। अमेजन जैसी वेबसाइट्स किसी प्रोडक्ट को बुक करते समय नीचे को देती हैं कि पिछले दो घंटे में इतना सामान इस वेबसाइट पर बिका है। ये वो डार्क पैटर्न्स हैं जिसके जरिए आपके खरीद के फैसले को प्रभावित करने की कोशिश की जाती है। ये कोशिश की जाती है कि आप किसी तरह से उस उत्पाद को खरीद लें। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें, इसमें कंफर्म शेमिंग है। अगर आपने अपने आप को अपना प्रोडक्ट सेलेक्ट किया और उसको कार्ट में ट्रांसफ़र किया और आपने उसको फाइनली बिल तक नहीं पहुंचाया तो आपको बार बार इस बात के लिए के लिए प्रेरित किया जाएगा या बाध्य किया जाएगा कि अगर आप नहीं करते तो पैसे बढ़ जाएंगे या कॉस्ट बढ़ जा बढ़ जाएगी। फोर्स करना कि आप इस प्रोडक्ट को खरीद कर ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर लें। सब्सक्रिप्शन के तरह तरह के ट्रैप बना देना कि अगर आपको ये प्रोडक्ट लेना है और इस प्रोडक्ट को आगे सब्सक्राइब करना है, खासतौर से बहुत सारी ग्रॉसरी कंपनियां ऐसा करती हैं, जब आप प्रोडक्ट बुक करने जा रहे हैं तो उसके साथ वो एक सब्सक्रिप्शन मॉडल लगा देती हैं। किसी प्रोडक्ट को आपने मान लीजिए कोई फूड फूड सप्लाई ली और उसको आप सब्सक्राइब कैसे कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके सामने हो रही हैं पर आप समझ नहीं पा रहे हैं। और इस पर कई शिकायतें, कई चिट्ठियाँ कंज्यूमर उपभोक्ता मंत्रालय के पास पहुंची हैं और इसलिए ई कॉमर्स कंपनियों से कहा गया है कि ये सारे डार्क पैटर्न जिनके जरिए वो आपकी खरीद को प्रभावित करते हैं, इन्हें रोक दिया जाए। अगर आपको नहीं पता है तो इसको सुनने के बाद आप ध्यान रखिए कि अगर आप कोई प्रोडक्ट आप खरीद रहे हैं किसी कॉमर्स कंपनी से बुक कर रहे हैं और उसके नीचे वो लिख रही है कि पिछले एक घंटे में इसके सौ पीस बिक चुके हैं या इस पर इस तरह या अगर आपने इसकी कीमत इसे नहीं खरीदा तो इसकी कीमत अगले चौबीस घंटे में बढ़ने वाली, तो ध्यान रखिए ये आपको ट्रैप करने की कोशिश है।
सर, अब अगर मान लीजिए कि ट्रैप करने की कोशिश पता चल जाती है ग्राहक को, उसे पता चल जाता है हाँ इस तरीके की बात सुनी थी और ये नहीं होना चाहिए, तब ग्राहक क्या करें?
एक तरीका निकाला है कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री ने। कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री ने एक एक वन नाइन वन फाइव करके के एक टोल फ्री नंबर दिया है। इस नंबर पर जाकर आप शिकायत कर सकते हैं खरीदते समय कि आपको इस तरह से ट्रैप किया गया, इन डार्क पैटर्न्स पे पे आ, में में फंसाया गया, फॉल्स अर्जेंसी क्रिएट की गई, तुरंत खरीद डाली है, ऐसी बातें कही गई। इसके अलावा व्हाट्सएप मैसेज के जरिए भी एक नंबर है जिसमें नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज के जरिए भी वन नाइन फाइव पर फ़ोन करके और कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री को के पास इसकी शिकायत दर्ज कर सकते हैं कि आपको ऐसा कुछ दिखा है किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर शॉपिंग करते हुए।